दादी माँ की 30 बेस्ट हेल्थ टिप्स स्वाद से लेकर सेहत तक समय निकालकर जरूर सुने, बहुत काम आएंगे। एक, रोजाना पंद्रह दिनों तक लगातार अनार का सेवन करने से पैरों का दर्द ठीक हो जाता है। दो, सरसों का तेल नाक में डालकर सोने से कभी पेट बाहर नहीं आता है। तीन, नाश्ते में और रात के खाने में बंद गोभी खाएं, इससे मोटापा कम हो जाता है। चार, ज्यादा मीठा खाने से आप डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं। पाँच, हरी मिर्च को नेचुरल पेन किलर के रूप में माना जाता है। छह, एक चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। सात, अंडा वजन बढ़ाने में फायदेमंद है। आठ, अदरक को कभी भी दूसरी सब्जियों के साथ मिक्स करके ना रखें, इससे अदरक खराब हो जाती है। नौ, नमक में दो से तीन बूंद सरसों का तेल मिलाकर दांतों में मालिश करने से दांतों का पीलापन दूर होता है। दस, हरे धनिए को अधिक समय तक फ्रेश रखने के लिए गीले कपड़े में लपेट कर रखें। ग्यारह, अजवाइन पेट के दर्द में बेहद फायदेमंद हैं। बारह, काले चने को उबालते समय उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दें, इससे वह जल्दी पक जाएंगे। तेरह, संतरा खाने से जोड़ों के दर्द में राहत मिलती है। चौदह, कटे हुए तरबूज को कभी भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इसको फ्रिज में रखने से इसके पौष्टिक तत्व कम हो जाते हैं। पंद्रह, मखाने का सेवन करने से चेहरे पर झुर्रियां नहीं आती। सोलह, शैम्पू में चीनी मिलाकर हफ्ते में दो बार बाल धोने से डैंड्रफ हमेशा के लिए खत्म हो जाता है। सत्रह, गन्ने का रस पीने से हिचकी आना बंद हो जाता है। अठारह, काली मिर्च सुंदरता बढ़ाने में फायदेमंद होता है। उन्नीस, मैगी का सेवन करने से यादाश्त कमजोर होती है। बीस, अगर बुखार आने के बाद मुंह का स्वाद बिगड़ गया है तो एक लौंग मुंह में रखकर चूसे और बाद में इसे चबाकर खा ले, इससे आपके मुंह का स्वाद ठीक हो जाएगा। इक्कीस, छाछ पीने से पेट की जलन दूर होती है। बाईस, आम के पत्तों के पानी का सेवन करने से पथरी निकालने, शुगर को कंट्रोल करने और वजन कम करने में मदद मिलती है। तेईस, टमाटर को फ्रिज में रखने से उसका स्वाद खराब हो जाता है। चौबीस, अदरक खाने से पेट की अच्छी तरह से सफाई होती है। पच्चीस, अगर आप आसान तरीकों से अपना वजन कम करना चाहते हैं तो इसके लिए ककड़ी और खीरे का कॉम्बिनेशन बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इसमें बेहद कम कैलोरी पाई जाती है, साथ ही इसमें मौजूद फाइबर आपको लंबे समय तक पेट भरा रखता है, जिससे आपको भूख नहीं लगती और आप ज्यादा खाने से बचे रहते हैं।
छब्बीस सेब खाने से रात को बार बार पेशाब आने की दिक्कत खत्म हो जाती है। सत्ताईस सीताफल खाने से गुर्दों की बीमारी ठीक होती है। अट्ठाईस फिटकरी को पानी में घोलकर नहाने से जिस्म की बदबू दूर हो जाती है। उनतीस जिन लोगों का ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, उनको चाहिए कि वो रोजाना खजूर खा लिया करें। तीस खाना खाने के बाद आधा चम्मच सौंफ और थोड़ी सी मिश्री खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। हमारी यह वीडियो सामान्य जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर यह नियम अपनाएं। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।